एसएससी बैंकिंग या भारत में आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक हो जाता है Lucent आपके लिए। तो उसी के प्रश्नों के सीरीज के साथ हम आपके साथ हैं। और पहला प्रश्न है, खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने किस वर्ष की थी? तो इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको याद रखना है, 1699 में गुरु गोविंद ने खालसा पंथ की स्थापना की है। दोनों बात आपको याद रखनी है, खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने की थी और गुरु गोविंद सिंह कहाँ के रहने वाले थे? तो पटना के रहने वाले थे, सिख धर्म से इनका संबंध है। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? तो ये आपको याद रखना है, स्ट्रॉम्बेली ज्वालामुखी है, उसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। कई बार मेडिटेरियन सी लिख के दिया दिया जाएगा तो भी आपको याद रखना है, भूमध्य सागर हो चाहे मेडिटेरियन सी हो, दोनों का आंसर स्ट्रॉम्बेली ज्वालामुखी ही होगा। भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की विधि से अपनाई गई है, यानी महाभियोग राष्ट्रपति का कहाँ से लिया गया है? तो ये आपका यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। एक बात आपको और समझना है कि अगर उपराष्ट्रपति का पूछ ले तब आप क्या कीजिएगा, तो यहाँ पे ये भी याद रखना कि उपराष्ट्रपति का भी अमेरिका से हो जाएगा, सुप्रीम कोर्ट का जज हो, हाई कोर्ट का जज हो, तो इन दोनों का भी अमेरिका से लिया गया है। आपको याद रखना है महाभियोग यानी इम्पीचमेंट की प्रक्रिया। पश्चिमी और पूर्वी घाट किस स्थान पे मिलते हैं? तो ये आपको याद रखना है कि भारत के साउथर्न पॉइंट पे पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं। इस जगह पे तमिलनाडु और केरल के एरिया पे जो नीलगिरी पहाड़ी का क्षेत्र है, यहाँ पे पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट एक दूसरे से मिलते हैं। तो इस मैप के जरिए आपको याद रहेगा। निम्नलिखित में से किसने शांति निकेतन का निर्माण किया? तो शांति निकेतन का निर्माण किया है रविंद्रनाथ ठाकुर या रविंद्रनाथ टैगोर ने। अच्छा, कहाँ किया है? तो ये पश्चिम बंगाल में किया है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, पश्चिम बंगाल में किया, कहाँ किया? बोलपुर में किया। पश्चिम बंगाल में बोलपुर नामक जगह है जहाँ प्रधानमंत्री मोदी जी भी गए थे और वहीं रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन का निर्माण किया। कील नहर को जोड़ती है। कील नहर किसको जोड़ती है? तो बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोड़ती है कील नहर, और 1948 में बनाया गया था। अंठानवे किलोमीटर का लंबाई है इसकी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोड़ती है कील नहर। कई बार का पूछा गया प्रश्न है, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। अभिव्यक्ति ग्राम सभा सही रूप से निरूपित करती है। तो देखिए ग्राम सभा किसको निरूपित करती है ये पूछा जा रहा है सिंपली। तो पंचायत के लिए निर्वाचक मंडल जो है इसको ग्राम सभा निरूपित करती है। ये आपको याद रखना है, पंचायत के लिए जो निर्वाचक मंडल होता है वही ग्राम सभा निरूपित करती है।
माउंट आबू पर्वतमाला में स्थित एक हिल स्टेशन है। तो माउंट आबू कहाँ पे स्थित है? तो ये अरावली पर्वतमाला में है। अच्छा, ये अरावली पर्वतमाला है कहाँ? तो आपको ये भी याद रखना कि राजस्थान, साथ ही साथ जो आपका गुजरात का एरिया है तो इसके बॉर्डर पे ही आपका अरावली पर्वतमाला है और यहीं पे माउंट आबू जो है सबसे ऊंचा पॉइंट है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना, अरावली का सबसे ऊंचा पॉइंट हिल स्टेशन है, टूरिस्ट प्लेस है, बहुत सारे लोग घूमने जाते हैं। तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने इनमें से किसे पराजित किया था? तो पहला प्रश्न तो यही है कि तराइन का प्रथम युद्ध कब होता है, पूछा भी जाता है, तो ग्यारह सौ इक्यानवे एडी में। याद रखना ग्यारह सौ इक्यानवे एडी में तराइन का प्रथम युद्ध होता है। और किसे पराजित किया था पृथ्वीराज चौहान ने? मोहम्मद गोरी। और ग्यारह सौ बिरानवे में तराइन का दूसरा युद्ध हो जाता है और इसमें क्या करता है कि मोहम्मद गौरी जो है पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर देता है, क्योंकि पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को माफ करने की भूल कर दी थी, इसलिए सेकंड युद्ध में मोहम्मद गौरी ने फिर से पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर दिया। देखिए क्या बोल रहा है कि उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? और ये पूछा जाता है लॉर्ड कैनिंग, याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर एग्जाम में टीसीएस का फेवरेट प्रश्न बन के रहा है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। अच्छा, आप इतना दूर तक आ रहे हैं यानी कि वीडियो पसंद आ रहा है तो कंजूसी मत कीजिए, जल्दी से वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी घंटे का निशान दबा के चैनल के साथ जुड़ जाइए। अब देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए पूछ रहा है कि जब किसी ठोस को गर्म किया जाता है तो वह सीधे गैस में बदल जाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इस प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। ठोस से गैस में बदलने की प्रक्रिया अगर इंग्लिश में बोला जाए तो सब्लिमेशन बोला जाता है, इसे ये याद रखिएगा। अच्छा, इसका एग्जाम्पल क्या है? इसका एग्जाम्पल है कपूर। कपूर जो है वो ठोस अवस्था में रहता है, थोड़ी देर के बाद वो क्या है, डायरेक्ट गैस बन के हवा में उड़ जाता है। तो ये आपको याद रखना है, ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन ठोस से गैस बनने की प्रक्रिया है। एक कटे हुए हीरे की चमक किस वजह से होती है? तो ये जो है ना, ये होती है उच्च अपवर्तक सूचकांक के, के कारण। अच्छा, हीरा का अपवर्तन सूचकांक पूछा जाता है तो 2.42 याद रखिएगा। इसके बाद कांच का होता है, कांच का कितना होता है भाई? तो ये 1.5 होता है, लेकिन 2.42 आपको जरूर से जरूर याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। और उच्च अपवर्तक सूचकांक के कारण जो है हीरा चमकता है। हाइड्रोजन बम में सिद्धांत किस पर आधारित है? तो ये जो है आधारित है संलयन की प्रतिक्रिया पे, अनियंत्रित संलयन, अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन। आपसे ये भी पूछ सकता है फ्यूजन है या फिशन है, तो फ्यूजन है, फ्यूज होता है यानी सिकुड़ता है, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, बोलेगा परमाणु बम किस पे काम करता है? ये तो हाइड्रोजन बम था, लेकिन परमाणु बम तो ये विखंडन पे काम करता है, यानी बिखरता है, चारों तरफ छितरा जाता है, ठीक है। और ये संलयन पे काम करता है, चारों तरफ से सिकुड़ के एक जगह पे हो जाता है। कौन? हाइड्रोजन बम, ठीक है। हाइड्रोजन बम में सिकुड़न या संलयन, जबकि परमाणु बम में विखंडन होता है। आपको दोनों ही याद रखने हैं, कोई भी पूछा जा सकता है। वाहनों में रियर व्यू मिरर के रूप में किस दर्पण का उपयोग होता है? तो देखिए इस तरह का दर्पण लगा रहता है और बहुत सारे बड़े एरिया का चित्र हम छोटी जगह पे देख पाते हैं। तो ये कौन सा दर्पण है? ये उत्तल दर्पण है। तो ये याद रखिएगा, वाहनों में रियर व्यू मिरर में उत्तल दर्पण का उपयोग होता है और इसमें जो प्रतिबिंब है वो छोटा बनता है, ये भी याद रखिएगा। अब देखिए पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी उत्कृष्ट गैस, मतलब क्या होता है, नोबेल गैस, ठीक है। नोबेल गैस मतलब इनर्ट गैस जिसको बोला जाता है, जो कि प्रतिक्रिया नहीं करती है। एग्जाम्पल इसका क्या है, हीलियम। हीलियम आपने सुना होगा, नियोन है आपका, आर्गन है, क्रिप्टन है, जेनॉन है और रेडॉन है। तो वायुमंडल में नहीं पाई जाती है कौन सी, ये हीलियम तो पाया जाता है लेकिन कौन सी नहीं पाई जाती है, तो वो है आपका रेडॉन, ठीक है। रेडॉन कैंसर में उपयोग होता है रेडॉन का, और रेंडो ये भी याद रख लीजिएगा पॉइंट है, कैंसर में उपयोग होता है, ठीक है। और रेडॉन जो है उत्कृष्ट गैस है जो वायुमंडल में नहीं पाई जाती। अच्छा ये ग्रुप 18 में होता है, ये भी पूछा जाता है कि नोबेल गैस जो है या फिर इनर्ट गैस कहाँ पाई जाती है, तो ग्रुप 18 में, ये भी आपका याद रखना है। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, इस तरह से आपके सबसे लास्ट वाले ग्रुप में यानी ग्रुप 18 में पाई जाती है ये सारी उत्कृष्ट गैसें। रक्त में रक्त कोशिकाएं सिकुड़ती नहीं है क्योंकि जो रक्त है वो आइसोटोनिक होता है। कैसा होता है? आइसोटोनिक, इसलिए रक्त सिकुड़ती नहीं है, याद रखिएगा, पूछा गया प्रश्न है। पेड़ों की आयु का अनुपान किसके द्वारा लगाया जा सकता है? वार्षिक छल्लों की गिनती करके। पेड़ अगर आप काट दीजिएगा तो ऐसे ऐसे वहाँ पे गोल बहुत सारे छल्ले रहेंगे, तो इनको जब गिनिएगा एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, तो आपको पता चल जाएगा पेड़ का उम्र किस टाइप का है, बीस साल है या पाँच साल है या दस साल है। तो इस तरह से आप घर में भी गिन सकते हैं अगर आपके पास उपलब्ध हो तो। देखिए क्या बोला, स्टार्च, तेल और प्रोटीन जैसे पदार्थों का भंडारण करने वाला कोशिकांग कौन सा है हमारे शरीर में, तो वो है लवक, ठीक है। लवक जो है, प्लास्टिड जो है वो डबल मेम्ब्रेन होता है, वो स्टार्च, तेल और प्रोटीन का भंडारण करने वाला कोशिकांग है लवक। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है, यानी पेड़ पौधों में पाए जाने वाला हार्मोन कौन सा है, तो वो ऑक्सिन है, ठीक है, ऑक्सिन। और ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो है वो पशुओं में पाया जाता है, दूध देने वाले पशुओं में, ये भी याद रखिएगा। एड्रेनलिन मानव में मानव में पाया जाता है, कड़ो या मरो से नियंत्रित हार्मोन है, डू और डाई जिसे बोला जाता है, ठीक है। और इंसुलिन आपको पता होगा शुगर को कंट्रोल करने वाला हार्मोन है इंसुलिन, अग्नाशय या पेनक्रियाज से निकलता है, अग्नाशय याद रखिए, अग्नाशय से निकलता है इंसुलिन। अच्छा आपने देखा होगा कि जो शुगर के पेशेंट है उनको एक सुई लगाई जाती है पेट में, तो वो यही हार्मोन है, ठीक है, इंसुलिन। एड्रेनल हो गया, डू और डाई करो या मरो की हार्मोन, ऑक्सीटोसिन बता दिया, और ऑक्सीन तो आपको पता ही चल गया पादप हार्मोन है, यानी पेड़ पौधों का हार्मोन है। आँख की रेटिना की तुलना ट्रेडिशनल कैमरे के निम्नलिखित में से किस भाग से की जा सकती है? तो हमारा जो आँख है उसकी तुलना हम लोग किस भाग से कर सकते हैं? तो आँख की तुलना जो है वो फिल्म की तरह कर सकते हैं, यानी फिल्म में फोटो छप जाता है, उसी तरह हमारे आँख में भी वो फोटो छप जाता है, ठीक है।
देखिए कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तो क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में कौन सी नदी अमरकंटक पहाड़ से निकलती है? तो अमर कौन सी है? अमर है नर्मदा, याद रखिएगा नर्मदा हमेशा अमर रहती है, इसलिए ये अमरकंटक से निकलती है। अच्छा, ये अमरकंटक है कहाँ? तो ये मध्य प्रदेश में है, एमपी में है, ये भी आपको याद रखना होगा। और नर्मदा नदी यहीं से निकलती है, नर्मदा कुंड भी बोला जाता है जहाँ से नर्मदा नदी निकलती है, और ये अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। भारत का संविधान लागू हुआ, कब लागू हुआ? बावन, छब्बीस जनवरी तो सभी पता है, लेकिन कब? उन्नीस सौ बावन या पचास या उन्नीस सौ उनचास कब लागू हुआ बताइए, सोचिए थोड़ा। तो ये सही जवाब है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का संविधान लागू हुआ है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट डेट है। अच्छा, और एक चीज़ याद रखिएगा, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बन गया था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है। और इस दिन क्या बनाते हैं? छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस बनाते हैं, हमारा देश गणतंत्र हुआ था। अच्छा, यहाँ पे आ जाते हैं तो देखिए क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित घटनाओं का सही क्रम क्या है? कौन कौन सा घटना है? रॉलेट एक्ट, गांधी इरविन समझौता, मार्ले मिंटो सुधार और इल्बर्ट बिल। तो आपको याद रखना है सबसे पहले जो है इल्बर्ट बिल पेश किया गया था, यानी कि चार, उसके बाद मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ उन्नीस में यानी तीन, उसके बाद रॉलेट एक्ट लाया गया था अंग्रेजों के द्वारा तो एक, और उसके बाद गांधी इरविन समझौता उन्नीस सौ इकतीस में होता है तो दो, यानी चार तीन एक दो आपका सही जवाब हो जाएगा। फिर देखिए क्या पूछ रहा है कि अकबर के शासन के दौरान राजस्व का, राजस्व की देखभाल या राजस्व का निपटान का प्रवर्तक कौन था? तो ये था कौन बताइए, ऑप्शन आपके सामने है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी राजा टोडरमल। तो राजस्व विभाग कौन देखता था? राजा टोडरमल अकबर, अकबर के नवरत्न में से एक थे और वही राजस्व देखते थे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पहली बार द्वारा संशोधित के संशोधन किया गया था। तो पहला बार प्रस्तावना में संशोधन कब किया गया था? तो ये किया गया था कब? बयालीसवां संशोधन के द्वारा, ठीक है, बयालीस, बयालीसवां संशोधन जो हुआ था उसके द्वारा हुआ था। और समाजवादी, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जैसे शब्दों को शामिल किया गया था, ठीक है, पहले ये शब्द प्रस्तावना में नहीं थे, तो याद रखना है। और ये पूछा भी जाता है, ठीक है, इसलिए लिखा है समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द कब शामिल किए गए थे, तो बयालीसवां संशोधन के द्वारा, ये आपको याद रखना है। अच्छा देखिए यहाँ पे हिमालय एक उदाहरण है। हिमालय क्या उदाहरण है? खंड पर्वत, वलित पर्वत, प्राचीन पर्वत या अपशिष्ट पर्वत। तो देखिए जो जब दो टेक्टोनिक प्लेट या दो जो प्लेट हैं आपस में टकराते हैं तो ये मुड़ जाता है, ठीक है, और इसी को मुड़ने से हिमालय का निर्माण हुआ, तो इसे वलित पर्वत कहते हैं। यानी हिमालय किसका उदाहरण है? एक वलित पर्वत का उदाहरण है, आपको याद रखना है।
निम्नलिखित में से किसने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? किसने लिखी थी? अमरदास ने, रामदास, अर्जुन देव या अंगद देव ने? तो इसका सही जवाब है सेकंड गुरु। सेकंड गुरु सिखों के कौन थे? वो थे गुरु अंगद देव। तो उन्होंने ही गुरु नानक की जीवनी लिखी थी। गुरु ग्रंथ साहिब में भी इसका आपको मिल जाएगा, गुरु ग्रंथ साहिब, ठीक है। और ये श्लोक में लिखा गया था और उन्होंने श्लोक का निर्माण किया था, टोटल 63 श्लोक लिखा गया था। स्वतंत्र सिख राज्य के संस्थापक कौन थे? तो ये कौन थे? गुरु नानक, दिलीप सिंह, गुरु गोविंद सिंह या रंजीत सिंह? सही जवाब है रंजीत सिंह जो थे उन्होंने पंजाब में जो है स्वतंत्र सिख राज्य की स्थापना की पंजाब में। तो ये आपको याद रखना है, पिछले साल का पूछा हुआ प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान है? कौन सा है? चंदेली, जिम कार्बेट, गिरवन या दुधवा? तो सही जवाब है जिम कार्बेट नेशनल पार्क। और इसका नया नाम क्या है ये भी आपको नाम रखना है, Ramganga national park. Ramganga national park इसका नया नाम है, ठीक है, जिम कार्बेट का। और इसका पुराना नाम क्या था? तो इसको 1936 में स्थापित किया गया था। क्यों किया गया था? बंगाल टाइगर के लिए, बंगाल टाइगर के लिए, ठीक है। और इसका पुराना नाम था हेली राष्ट्रीय उद्यान, हेली राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। तो तीनों सारा का सारा चीज़ आपको याद रखना है। पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, 1936 में स्थापना हुई थी। और ये पूछता है इसलिए बता रहा हूँ, याद रखिएगा। और बंगाल टाइगर के संरक्षण के लिए किया गया था, हेली राष्ट्रीय उद्यान नाम था। और वर्तमान दो बार नाम चेंज हुआ, देखिए हेली से बनाया जिम कार्बेट और जिम कार्बेट के बाद बना रामगंगा नेशनल पार्क। अब देखिए क्या पूछ रहा है कि लुप्त प्राय प्रजातियों को किसमें सूचीबद्ध किया जाता है। कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एनटीपीसी में अभी आया था। तो इसको रेड डाटा बुक में सूचित किया जाता है, रेड डाटा बुक। अच्छा एक और चीज़ पूछता है कि रेड डाटा बुक कौन निकालता है? तो ये है IUCN, यूनाइटेड नेशन की संस्थान है। इसका मतलब क्या है? International Union for Conservation of Nature and Natural Resource. तो ये जो है रेड डाटा बुक्स लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए निकालता है, याद रखिएगा। तो ये था प्रश्नों का सीरीज, ये था आज का आखिरी प्रश्न। कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।